नमश्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपनी प्लेट्फॉम परिक्षाप्लस पर दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं जूनियर असिस्टेंट 2019 टैपिंग के सम्मंद में जैसा कि आपको पता है कि रेटिन एक्जाम का रिजल्ट आउट हो चुका है और जैसे ही परिसितियां थोड़ी समान ने होती है आपका टैपिंग एक्जाम भी आयोग द्वारा कंड़क्ट करवा दिया जाएगा टैपिंग को लेके बच्चों में बहुत सारे कंफ्यूजन्स रहते हैं कि टैपिंग के स्वाण पर होती है वहाँ इंग्लिश टैपिंग पहले होती है या हिंदी बैक्सपेस अलाव होता है या नहीं वगेरा वगेरा तो हमारी टीम द्वारा जो है वो आपनों की जितनी भी क्वेरीस थी जितने भी डाउट से उनको कलेक्ट किया गया है और आज की वीडियो में मेरी यही कोशिश रहेगी कि जितने भी आपके डाउट से वो सब क्लियर हो जाए सबसे पहले बात करते हैं टैपिंग के नेचर की तो देखें टैपिंग का जो नेचर है वो क्वालिफाइंग नेचर का है यानि इसके लिए आपको किसी भी तरीके के कोई मार्क्स नहीं दिये जाते हैं अगर आप आयोगद्वारा निर्धारित शब्द सीमा को क्रॉस करते हैं तो आप इस एक्जाम को कॉलिफाई कर जाते हैं आयोग द्वारा निर्धारित वो शब्द सीमा कितनी है आई इस पर भी बात करते हैं इंगलिश में आपको 30 words per minute और हिंदी में 25 words per minute जो है वो टाइप करना होता है टोटल 5 minute का आपको वहाँ पर समय दिया जाता है 5 minute के according आपको इंगलिश में 150 words और हिंदी में 125 words बिल्कुल सही टाइप करना होता है अगर आप इतने words बिल्कुल सही टाइप करते हैं तो आप ये मान कर चलिए कि आप टाइपिंग एक्जाम क्वालिफाई करने वाले हैं टाइपिंग एक्जाम में आप लोगों का फॉंट कौन सा रहता है ये भी question था आप लोगों का तो देखिए वहाँ पर फॉंट जो है वो कृतिदेव और मंगल दोनों ही अलाव होते हैं जब आप वहाँ पर जाते हैं तो आपसे वहाँ पर पूछा जाता है कि आप किस फॉंट पर टाइपिंग करेंगे और जो भी फॉंट आप बताते हैं उस according वहाँ पर आपको एक system अलोट करवाय जाता है आपको वहाँ system पर सबसे पहले अपना जो date of birth है और registration है registration number जो आपको दिया जाता है वो आपको लॉग इन करना होता है Login करते ही आपके सामने एक instruction का page जो है वो खुल कर आता है तो instruction का page जब आपको आपके सामने खुल कर आता है तो आपको उस पर agree करना होता है Agree करने के बाद आपके सामने एक matter खुल कर आता है और वो matter जो है वो English का होता है तो सबसे पहले जो typing होती है वो English की होती है जैसे ही आपकी 5 मिनट की typing जो है वो complete हो जाती है उसके बाद जितनी भी आपकी net speed है वो प्लस आपने कितने सही words जो है यानि WPM आपके कितने आए वो दोनों ही चीज़े शो कर जाती है और आपका 5 मिनट जो है वो complete हो जाता है same process जो है वो Hindi के साथ भी रहती है within 5 minutes जो है वो आपका Hindi का test start होता है और Hindi में भी यही प्रक्रिया चलती है और जैसे ही आपके 5 मिनट complete होते हैं आपकी total speed और आपने कितने सही words type किये वो दोनों चीज़े शो कर जाती है जी हाँ backspace जो है वो वहाँ पर allow होता है आप जितनी बार भी चाहें वहाँ पर backspace का use कर सकते हैं इसके लिए कोई problem नहीं है होता क्या है कि जब आप वहाँ पर typing करना start करते हैं और आप किसी word को या letter को गलत टाइप कर देते हैं तो वह letter red color का show होने लगता है suppose कि आपने THIS को THES लिख दिया तो वो E letter जो है वो red color का show होने लगेगा आपको करना क्या है कि आपको तोरण backspace का use करना है और E को I way convert करना है और आगे बढ़ जाना है तो इसे साब से backspace जो है वो allow रहता है accuracy की जहां तक बात रही तो देखे accuracy का वहाँ आयोग ने accuracy को कोई define नहीं किया हुआ है और नहीं accuracy का वहां कोई matter रहता है वहाँ पर जो आपको final result show करता है वो आपके words show करते हैं जितने भी आपने सही type की है और आपकी जितनी net speed आती है वो show करता है तो accuracy वहाँ show नहीं करती है लेकिन फिर भी मैं आप लोग को एक advice दूँगी कि आप लोग जो है accuracy पर ध्यान दें क्योंकि जितनी accuracy के साथ आप matter को type करेंगे उतनी ही सही words जो है वो आपके बढ़ते जाएंगे और आप typing easily qualify कर ले जाएंगे तो कोशिश कीजिए कि आप लोग की जो accuracy है वो 95 प्लस में ही रहे उससे कम ना हो पाए टाइम जो है वो जब आप अपना registration number और जो आपकी date of birth है उसे login करते हैं तब से टाइम आपका start नहीं होता है आपका time तब start होता है जब आप system पर कोई भी key press कर देते हैं यानि आप पहली कि जब प्रेस करते हैं वहां से आपके पांच मिनट जो है वो start हो जाते हैं तो आप लोग को करना यह है कि आप लोग जब भी matter आपके सामने खुल कर आए तो एक बार आप उस matter को जो है वो read कर लें ताकि एक basic समझ जो है वो आपकी develop हो जाए और आप असानी से typing कर पाएं पांच मिनट आपको बोला जाता है वहां पर word page जो है वो खुला हुआ रहता है आप वहां पर जाकर उस पर कोई भी sentence टाइप करकर देख सकते हैं और अगर आपको लगता है कि आपके keyboard में कोई भी problem है तो आप वहां पर उपस्तित team से contact कर सकते हैं आपका keyboard जो है वो change कर दि करेटर रहता है और special characters के लिए कुरुती देव में पूछा था बच्चों ने तो special characters जो है वो बहुत कम यूज होते हैं मुश्किल से एक या दो special characters पूछे जाते हैं और किसी-किसी shift में तो एक भी नहीं पूछे जाते हैं तो special characters के लिए जादा परिशान होने की जरूद नह जाती हैं जैसे कि अभी जो जूनियर असिस्टेंट 2016 वाली टाइपिंग हुई है जन्वरी 2021 में तो उसमें COVID पर बहुत सारी messages पूछे गए थे तो COVID-19, 2020 इस तरीकी की चीज़ें वहाँ पर पूछी गई थी तो आप लोग इन सारी चीजों की practice करते रहिए जैसे की deserts हैं, comma है, dash है, इन सारी चीजों की practice आप लोग करते रहें, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि हमें वहाँ पर पहुचके कौन सी गलतियां नहीं करनी है, इसके अलावा हमें अपनी typing को अधी किस तरीके से strong करना है, तो देखें, typing जो है आप लोग तीन तरीके से कर सकते हैं, आप लोग online typing कर सकते हैं, आप लोग किसी software पर भी typing कर सकते हैं, इसके अलावा आप लोग offline भी typing कर सकते हैं, online जो है कुछ sites हैं, जैसे कि India typing है, typing वाला है, इस पर आप typing कर सकते हैं, कुछ software हैं, जैसे typing master है, sonma typing है, इन सारी चीजों पर, इसके अलावा एक jr typing भी आथा है, उ देखे अभी आपके पास क्योंकि समय है तो मेरी एड़ाइज यही रहेगी कि आप लोग ऑनलाइन और ओफलाइन दोनों तरीके से टाइपिंग कीजिए अफलाइन टैपिंग में देखे होता क्या है कि मेरे सामने रखा हुआ होता है और हमें स्क्रीन पर टाइप करना होता है तो वो थोड़ा सा मुश्किल पड़ता है लेकिन जैसे ही अगर हमारी एक बार पकड मजबूत हो जाती है तो online typing करना हमारे लिए बहुत जादा आसान हो जाता है तो इसलिए क्योंकि अभी आपके पास समय है तो आप लोग कोशिश कीजिए कि आप लोग दोनों ही तरीके से typing कीजिए और जैसे ही आपकी exam date जो है वो declare हो जाएगी उसके बाद आप लोग सिर्फ online typing ही कीजिएगा एक चीज और कि आप लोगों को keywords कैसे use करना है तो देखें keywords जो है वो आपको केवल एक keyword पर typing नहीं करनी है आपको minimum दो keywords का use करना है होता क्या है कि हम घर पर एक keyword से practice करते रहते हैं और जैसे ही दूसरा कोई keyword हमारे पास आता है तो हम घबरा जाते हैं और उस पर हमारी fingers जो है वो इतने अच्छे से काम नहीं करती है तो इसलिए कोशिश कीजिए कि आप लोग minimum दो keywords जरूर यूज करें अपनी tapping speed को कैसे बढ़ाना है तो उसके लिए मेरी एक advice यही रहेगी कि आप लोग जब भी type करें तो एक matter को कम से कम 10 times जो है वो type करें एक matter को 10 times करने के बाद अगर आपको लगता है कि आपकी speed थोड़ी increase हो रही है उसके बाद ही आप दूसरे matter को उठाएं same process जो है वो आप दूसरे passes के साथ भी करें उसको भी 10 times type करें और इस तरीके से आपको 8-10 passages के साथ करना है जब आप ऐसा कर लेंगे तो आपको खुद ही लगेगा कि आपकी speed जो है वो बढ़ चुकी इसके बाद एक चीज कि हमें परिक्षा hall में कौन सी गलतियां नहीं करनी है तो देखें हमें परिक्षा hall में जाके एक काम नहीं करना है कि हमें वहाँ पर control की जो है वो प्रेस नहीं करनी है जब हमारा admit card आता है तो उसमें साफ साफ ही लिखा हुआ रहता है कि आपको control की प्रेस प्रेस नहीं करनी है हो सकता है कि control की press करने से जो आपका matter है वो रुख जाए आपका system रुख जाए और आपकी सारी महनत जो है वो बर्बाद हो जाए तो अभी से आप लोग ऐसी कोशिश कीजिए कि आप से control की press ना हो और आप इन सब चीजों का ध्यान में रखती हुई ही typing कीजिए सबसे important thing है वो है ये वो है आपका confidence और होता क्या है कि जब हम लोग घर पे typing करते हैं तो हम लोग अकेले एक शांक महौल में typing करते हैं और हमारी speed जो है वो 40 प्लस या 50 तक पहुँच जाती है लेकिन जब हम परिक्षा हॉल में पहुँचते हैं तो वहाँ पर atmosphere जो है वो बिल्कुल अलग होता है वहाँ पर 30 से 40 स्टुडेंट एक साथ एक हॉल में भेजे जाते हैं और वहाँ पर एक जो mental pressure है वो अपने आप create हो जाता है और जो लोग 50 की speed में typing कर रहे होते हैं वो वहाँ पहुच कर 30 की speed भी नहीं ला पाते हैं तो इसके लिए आप अपने confidence को कैसे बढ़ा सकते हैं उसके लिए केवाल एक ही तरीका है और वो है ज्यादा से ज्यादा practice आपको करना ये है कि आपको ज्यादा से ज्यादा test देना है test के लिए आपको ये करना है कि आपका वहाँ पर 5 मिनट का test होता है तो आप लोग 5-5 मिनट का timer लगा कर practice करते रहे हैं जितना ज्यादा आप practice करेंगे उतना ही ज्यादा आपका confidence वो बढ़ता जाएगा तो इस तरीके से आप लोग typing की practice करते रहे हैं क्योंकि कई बार लोग इतनी अच्छी typing करते हैं वहाँ पर देखा गया है कि लोगों के हाथ जो हैं वो भी कापने लगते हैं कुछ ऐसी चीज़ें भी लोगों के साथ होती हैं तो इस तरीके की चीज़ें आपके साथ ना हो इसके लिए आप अभी से ज़्यादा से ज़्यादा practice कीजिए आप लोगों में से बहुत से लोग पूछ रहे थे final cutoff के बारे में तो final cutoff के बारे में देखिए अभी से कुछ बताना ठीक नहीं है क्योंकि दो shift में ये exam हुआ था और दोनो shift में इस बार जो है वो normalization भी हुआ है तो normalization के बार हम ये नहीं कह सकते हैं कि किस shift के जो marks हैं वो बढ़े होंगे और किस के घट गए हो हो सकता है अगर आपके marks बहुत कम रहे हो तो वो बढ़ गए हो तो इसलिए जिसके marks कम हैं उसको भी निराश नहीं होना है वहाँ अभी किसी को भी नहीं पता है और typing की call तो आपकी आनी ही है तो पहले आपका जो ध्यान है वो typing करने पर होना चाहिए और फिलहाल आप लोग सिर्फ typing पर ध्यान दीजे आपकी जितने भी confusions हैं अभी फिलहाल के लिए दूर हो गए होंगे इसके अलावा भी अगर आपको किसी भी तरिके का कोई doubt रहता है कोई भी confusion रहता है तो हमारी team परिक्षा प्लेस आगे भी आपका mark दर्शन करती रहेगी और फिलहाल आप लोग बस अच्छे से typing कीजे अभी के लिए इतना ही धन्यवाद